Welcome on my YouTube channel Kalakari Artist. So आज हम UPTGT 2021 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। तो इसके क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, द पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के लेखक हैं, तो इनमें से कौन है? Anand Kumar Swami, Karl Khandalwala, Henry Moore, Stella Kramrisch. तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा इसमें? कार्ल खंडालवाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगीतकारों की मुखाकृतियों के लिए प्रसिद्ध है, तो इनमें से कौन प्रसिद्ध है? डीपी राय चौधरी, शंखु चौधरी, हिरणमय राय चौधरी या सरवरी राय चौधरी। तो राइट आंसर डी हो जाएगा हमारा, सरवरी राय चौधरी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बाबरनामा की सचित्र प्रतियां किसने तैयार करवाई थीं? शाहजहां, जहांगीर, अकबर, औरंगजेब। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? अकबर, जिन्होंने अपने समय में सबसे ज़्यादा प्रतियां तैयार करवाई थीं। अगला क्वेश्चन है, हाशिया बनाकर चित्रण करना किस शैली का प्रभाव है? राजपूत शैली, फारसी शैली, जैन शैली या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? फारसी शैली। अगला क्वेश्चन है हमारा, एलोरा में इंद्र सभा के नाम से पुकारा जाता है, तो किस गुफा को इंद्र सभा के नाम से जाना जाता है? गुफा संख्या तेरह, गुफा संख्या चौदह, गुफा संख्या बत्तीस या गुफा संख्या तैंतीस। तो कौन सी गुफा होगी? सी नंबर, गुफा संख्या बत्तीस। अगला क्वेश्चन है, फिलिप्पो तोमासो मोरिनेत्ती कौन था? भविष्यवाद का घोषणा पत्र निर्माता, घनवाद का घोषणा पत्र निर्माता, भाववाद का घोषणा पत्र निर्माता या अभिव्यक्तिवाद घोषणा पत्र का निर्माता। तो कौन सा होगा इसमें से? भविष्यवाद घोषणा पत्र का निर्माता, जिसके ये कलाकार भी हैं। अगला क्वेश्चन है, एक डच ड्राफ्टमैन, कलाकार एवं प्रिंट मेकर की प्रसिद्ध कृति तीन गायक जिसे चित्रित किया है, तो तीन गायक किसकी कृति है? Raphael, Vincent van Gogh, Rembrandt, Dolly. तो इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? रेम्ब्रा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, बैल की प्रसिद्ध आकृति मोहनजोदड़ो से किस रूप में प्राप्त हुई है? पाषाण शिल्प, भित्ति चित्र, ताम्र मोहर या टेराकोटा शिल्प। तो राइट आंसर क्या होगा? टेराकोटा शिल्प। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृत्यांगना की मूर्ति की लंबाई कितनी है? 10.5 सेंटीमीटर, 8.2 सेंटीमीटर या 12.5 सेंटीमीटर या 9.3 सेंटीमीटर। तो इनमें से राइट आंसर हमारा जो होगा 10.5। अगर पूरी माप की बात कर लेते हैं नृत्यांगना की मूर्ति की, तो कितनी होती है? 10 into five into two point five, okay, जो कि सेंटीमीटर में है। अगला क्वेश्चन है, सनराइज इम्प्रेशन का चित्रकार कौन है?
Claude Monet, Edward Manet, Paul Gauguin, Vincent van Gogh. तो इनमें से कौन हो जाएगा? क्लाद मोने, जो कि सूर्योदय के प्रभाव के नाम से भी ये चित्र जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कलाकार अपने स्टील के बर्तनों के लिए इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध है? अतुल डोडिया, विवान सुंदरम, सुबोध गुप्ता या चिंतन उपाध्याय। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? सुबोध गुप्ता, जो कि बर्तनों के कलाकार के रूप में भी जाने जाते हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से किस चित्रकार का ओलियोग्राफ से संबंध है? तो किसका संबंध है? राजा रवि वर्मा, नंदलाल बोस, अवनीनाथ टैगोर या गणेश पाइन। तो राइट आंसर इसमें से क्या होगा? राजा रवि वर्मा, जिनको भारत का प्रथम छापाकार भी कहा जाता है। कला में संतुलन है। अब थर्टी नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है, कला में संतुलन है। ऑप्शन दिए हुए हैं आपके, संपूर्ण भाव जो कृति में परिलक्षित होती है। बी ऑप्शन है आपका, कृति में गति की अनुभूति होती है। सी ऑप्शन है, कृति में स्थायित्व का भाव होता है। और डी ऑप्शन दिया हुआ है आपका, कृति में स्थान संरचना का तरीका। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? कृति में स्थान संरचना का तरीका। अगला क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर, पैलेट का प्रयोग किसमें होता है? डिजाइन, चित्रकला, मूर्तिकला, टेक्सटाइल। तो राइट आंसर क्या होगा? चित्रकला, जिसमें पैलेट का प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, government school of art Calcutta की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ चौंसठ, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ अड़सठ या अठारह सौ सत्तर। तो राइट आंसर क्या होगा? अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, मेघदूत चित्र श्रृंखला का चित्रकार है। तो इनके ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं, सुधर सुधीर रंजन खास्तगीर, हरिहरलाल मेड़, मदनलाल नागर, नित्यानंद महापात्रा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? हरिहरलाल मेड़, जिनका शॉर्ट नेम जानते हैं हम लोग एच एल मेड़। अगला क्वेश्चन है हमारा, मधुबनी चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है? रासायनिक, प्राकृतिक, जल, इंद्रधनुष। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? प्राकृतिक रंगों का। अगर मधुबनी की बात करते हैं तो ये कहाँ की लोक कला है? बिहार की। ओके, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अब हम। सो एटीन नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है हमारा, मारविजय की मूर्ति अजंता की किस गुफा से प्राप्त है? गुफा संख्या दो, गुफा संख्या एक, गुफा संख्या सत्रह या गुफा संख्या छब्बीस। तो राइट आंसर क्या होगा? गुफा संख्या छब्बीस। अगला क्वेश्चन है, अपनी कृतियों में बिंदी का प्रयोग कौन कला करता है? तो कौन कलाकार करता हो? सुभाष गुप्ता, अंजू डोडिया, भारती खेर या रियाज कोमू। तो राइट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा? भारती खेर, जो कि बिंदियों का प्रयोग करती हैं। और सुबोध गुप्ता के बारे में अभी बात, बात की ही थी, जो कि बर्तनों के कलाकार के रूप में जाने जाते हैं।
अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर दिया हुआ है आपका, ऑयल कलर में बाइंडर की तरह प्रयोग किया जाता है, तो क्या प्रयोग किया जाता है? Acrylic binder, linseed oil, turpentine oil या फेविकोल। तो किसको प्रयोग करते हैं? लिनसीड ऑयल को। अगला ट्वेंटी वन क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, बांग्लादेश का जन्म शीर्षक के द्वारा बनाया गया, तो किसके द्वारा बनाया गया? के के हेब्बर, रामकुमार, के एच आरा या एन एस बेंद्रे। तो किसने बनाया है आपका? के के हेब्बर ने। अगला क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी टू नंबर, अजंता गुफाओं की अनुकृतियाँ किसने तैयार की? वीरेश्वर सेन, ललित मोहन सेन, असित कुमार हालदार या सुधीर रंजन खासगी। तो राइट आंसर क्या होगा? असित कुमार हालदार, जिन्होंने क्षेमेंद्रनाथ मजुमदार के साथ भी बनाई थी। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर, तराशे गए चमकीले हथियारों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए हैं? पुरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल या ताम्र पाषाण काल। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा इसमें? नव पाषाण काल। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर, इनमें से किसने मीराबाई भित्ति चित्र चित्रित किया? विनोद बिहारी मुखर्जी, नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार या के जी सुब्रमण्यम। तो राइट आंसर क्या होगा? नंदलाल बोस। अगला क्वेश्चन है, कला विमर्श पुस्तक के संपादक हैं, तो इनमें से कौन है? प्रयाग शुक्ल, विनोद भारद्वाज, ज्योतिष जोशी, अवधेश मिश्र। तो राइट आंसर क्या होगा? अवधेश मिश्र। अगला क्वेश्चन है आपका twenty six number, F M sorry M F Husain द्वारा निर्मित महाभारत श्रृंखला के चित्रों की सतह क्या है? रेशम का कपड़ा, लकड़ी के फलक, कैनवास या हस्तनिर्मित कागज। तो इनमें से राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? कैनवास। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा, देवी प्रसाद राय चौधरी एक मूर्ति भारतीय मूर्तिकार एवं चित्रकार एवं के संस्थापक अध्यक्ष भी रहे हैं, तो कहाँ के रहे हैं? कलकत्ता समूह के, ललित कला अकादमी के, कला भवन शांति निकेतन या national gallery of modern arts. तो इनमें से राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ललित कला अकादमी के। ओके, अब अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं इसमें, अजंता की चैत्य गुफाओं का उद्देश्य क्या था? आवास हेतु, पूजा हेतु, खरीदारी हेतु या व्यापार हेतु। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? पूजा हेतु। अगर बिहार गुफाओं की बात करें तो वो क्या होती हैं? आवास हेतु, जो कि बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान के नाम से जानी जाती हैं। अगला ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है आपका, मुगल काल में जानवरों और पक्षियों के चित्रण का विशेषज्ञ था, तो कौन था? उस्ताद इख्तियार, उस्ताद मंसूर, उस्ताद नासिर या उस्ताद बहराम। तो राइट आंसर क्या होगा? उस्ताद मंसूर, जो कि पक्षियों का चित्रकार है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका थर्टी नंबर, भारत में लघु चित्रों के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? राजपूत, मुगल, जैन, पाल। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? पाल, जहाँ से पोथी चित्रण भी प्रारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की पत्रिका है, तो इनमें से कौन सी है? समकालीन कला, कला दीर्घा, कला त्रैमासिक या कला वार्ता? तो राइट आंसर क्या होगा? समकालीन कला। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, अकबरनामा अकबर का एक अधिकृत जीवन परिचय है जो कि द्वारा चित्रित किया गया, तो किसके द्वारा किया गया? विशन दास, विचित्र, अबुल हसन या वसावन? तो राइट आंसर क्या होगा? अबुल हसन द्वारा। अगला क्वेश्चन है, black pages of Republic Indian Republic चित्र की श्रृंखला के चित्रकार हैं, तो कौन है इनमें से? रणवीर सिंह बिष्ट, जयकृष्ण अग्रवाल, एस जी श्रीखंडे या दिनकर कौशिक? तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? आर एस बिष्ट, जिनको क्या कहते हैं? रणवीर सिंह बिष्ट। अगला क्वेश्चन है हमारा, शकुंतला किसका प्रसिद्ध चित्र है? तो इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं के एस कुलकर्णी, राजा रवि वर्मा, विकास भट्टाचार्य, कृष्ण खन्ना। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? राजा रवि वर्मा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतीय कला के हस्ताक्षर पुस्तक के लेखक हैं, तो इनमें से कौन है? ज्योतिष जोशी, आनंद कृष्ण, सुनीत चोपड़ा या रायकृष्ण दास? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्योतिष जोशी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, कंपनी शैली का चित्रकार कौन है? Christopher Kettle, Alice Kettle, Neville Tully या तिली केटल? तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? टिली केटल। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, इनमें से कौन सा चित्र सॉरी मूर्तिकार है? तो मूर्तिकार हमें बताना है। तो ऑप्शन दिए हुए हैं आपके एस जी श्रीखंडे, दिलीप दास गुप्ता, सरोज गोगीपाल, मदनलाल नागर। तो इनमें से कौन है मूर्तिकार? एस जी श्रीखंडे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, पहाड़ी लघु चित्र शैली के चित्रों को किस मूल नाम से जाना जाता है? राजपूत चित्र, लोक चित्र, शास्त्रीय चित्र या जंगली चित्र? तो राइट आंसर क्या होगा इसमें से? लोक चित्र के रूप में जानते हैं। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, इनमें से कौन सा रंग द्वितीय रंग समूह में नहीं आता है? तो आपको बताना है जो द्वितीय रंग नहीं है। बैंगनी, नारंगी, पीला, हरा। तो राइट आंसर क्या होगा? पीला, जो कि बिना किसी मिश्रण के बना हुआ है। ये तो हमारा प्राथमिक प्राथमिक रंग है। अगला क्वेश्चन है, ए ब्रश विद लाइफ किसकी आत्मकथा है? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं आपके B P Singh, Satish Gujral, T Vaikuntham, Jogen Chowdhury. तो राइट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा? सतीश गुजराल। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में मध्य पाषाण काल तक का समय माना जाता है। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? 2000 ईस्वी पूर्व, 4000 ईस्वी पूर्व, 6000 ईस्वी पूर्व या 1000 ईस्वी पूर्व। तो इनमें से राइट आंसर क्या है? 1000 ईस्वी पूर्व। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका 42 नंबर, 1730 रचित गीत गीत गोविंद के साथ ही के उद्भव माना जाता है। तो कब से माना जाता है? बसौली शैली से, मुगल शैली से, कुल्लू शैली से या राजपूत शैली शैली से? तो इनमें से राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बसोहली शैली से। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, पाल शैली के अंतर्गत चित्रित होने वाला ग्रंथ है। तो इनमें से कौन सा ग्रंथ है जो पाल शैली में चित्रित हुआ था? जयधवल, महाधवल, पादतड़िकम या अष्टशास्त्रिका प्रज्ञापारमिता। तो इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? अष्टशास्त्रिका प्रज्ञापारमिता। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, एलोरा की गुफाएं किसने बनवाई? तो किसने बनाई? पल्लव, चालुक्य, राष्ट्रकूट, सातवाहन। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? राष्ट्रकूट ने। अगला क्वेश्चन है, किस कलाकार ने भारत माता नामक चित्र का सृजन किया? क्षितिनाथ मजूमदार, अवनीनाथ टैगोर, मंजीत बाबा या असित सेन। तो इनमें से राइट आंसर क्या है? अवनीनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, न्यूटन ने प्रकाश के सात रंगों का वैज्ञानिक चक्र प्रस्तुत किया, तो कब किया? 1660, 1560, 1680 या 1960। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? 1660 ईस्वी में। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, चित्रकार मनोहर किस लघु चित्र शैली के चित्रकार हैं? किशनगढ़ शैली, चंबा शैली, मेवाड़ शैली या जयपुर शैली? तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? मेवाड़ शैली। अगला क्वेश्चन है, समकालीन भारतीय चित्रकला हुसैन के बहाने के लेखक हैं। तो आपको बताने हैं कि इसके लेखक कौन हैं? कैसब मलिक, अशोक भौमिक, दिनकर कौशिक या असद अली। तो राइट आंसर क्या होगा? अशोक भौमिक। अगला क्वेश्चन है, सारनाथ स्तंभ में बने चार पशुओं के नाम बताइए। तो इनमें से ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं। पहला नंबर दिया हुआ है घोड़ा, गाय, शेर, वृषभ। बी ऑप्शन दिया हुआ है गज, भालू, सैर, ऊंट। सी ऑप्शन दिया हुआ है आपका वृषभ, गज, घोड़ा, शेर। तो इनमें से राइट आंसर क्या है हमारा? सी नंबर। अगला क्वेश्चन है हमारा, पिकासो की कौन सी पेंटिंग भारतीय डाक टिकट में छपी थी? तो ऑप्शन दिए हुए हैं आपके तीन संगीतज्ञ, ग्वेर्निका, लेस डेमाइसेस डी एविग्नॉन या पी पाइप पीता हुआ लड़का। तो इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन संगीतज्ञ। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हुलास लाल किस शैली के प्रसिद्ध चित्रकार था? कंपनी शैली, तंजोर शैली, जैन शैली या मधुबनी शैली? तो इनमें से राइट आंसर क्या है? कंपनी शैली। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, अर्नेस्ट विनफील्ड हैवेल कौन थे? ओपेरा गायक, कला इतिहासकार, पियानो वादक। और डी ऑप्शन आपका दिया हुआ है यूरोप में पुनर्जागरण काल के कलाकार। तो राइट आंसर इसमें से क्या होगा? कला इतिहासकार, जिनको ई बी हैवेल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, बाघ की पांचवी गुफा का नाम क्या था? पाठशाला, रंगशाला, योगशाला, चित्रशाला। तो राइट आंसर क्या है? पाठशाला।
अगला क्वेश्चन है, पंचमढ़ी गुफाएं से जुड़ी हुई हैं, तो किससे जुड़ी हैं? राम, शिव, बुद्ध, पांडव। तो किससे जुड़ी हैं? पांडव से। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने सर्वाधिक स्थापत्य कला पर ध्यान दिया? अकबर, शाहजहां, जहांगीर, दारा शिकोह। तो राइट आंसर क्या होगा? शाहजहां। जैसे कि आप जानते ही हैं, ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने ही करवाया था। अगला क्वेश्चन है, बादामी गुफा चित्रों की प्रतिकृतियां ललित कला अकादमी के निमंत्रण पर किस चित्रकार ने बनाई थी? तो नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, क्षितिनाथ मजूमदार या जे एम अहिवासी। तो राइट आंसर क्या है? D option. अगला क्वेश्चन है हमारा, कांथा टेक्सटाइल का लोक रूप है, तो ये कहाँ से संबंधित है? उड़ीसा, बिहार, बंगाल, आंध्र प्रदेश। कहाँ से संबंधित है? बंगाल से। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, किस वस्तु से स्पर्श हुआ विशिष्ट अनुभव है? वर्ण, आकार, रेखा, पोत। तो इनमें से राइट आंसर क्या है? पोत। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, पक्षियों का चितेरा किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? ऑप्शन दिए हुए हैं आपके, राम गोपाल विजयवर्गीय, भवानी शंकर शर्मा, कृपाल सिंह शेखावत। तो राइट आंसर क्या होगा? देवकी नंदन शर्मा। अगला क्वेश्चन है आपका, महात्मा गांधी संस्थान मॉरिशस में किस चित्रकार ने म्यूरल बनाए थे? सतीश गुजराल, एस एच रजा, परेश मैती, मधु पारेख। तो राइट आंसर क्या है? सतीश गुजराल। अगला क्वेश्चन है, तंजोर चित्र शैली के राजाओं के संरक्षण में फली फूली। तो किन राजाओं के संरक्षण में फली फूली? सोलंकी, चोल, मौर्य, चालुक्य। तो राइट आंसर is Chola. अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस भारतीय प्रागैतिहासिक कला केंद्र गेंडे के आखेट करते हुए शिकारी का चित्र मिला है? पंचमढ़ी, विलासारंगम, बेल्लारी, हरनिहरन। तो राइट आंसर is Harniharan. अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से दिल्ली में स्थित त्रिवेणी कला संगम की स्थापना किसने की थी? रामकुमार, एन एस बेंद्रे, के एस कुलकर्णी, सतीश गुजराल। तो राइट आंसर क्या होगा? के एस कुलकर्णी। अगला क्वेश्चन है, सित्तनवासल गुफा के चित्रों का विषय किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म, ब्राह्मण धर्म, जैन धर्म या सभी का मिश्रण। तो राइट आंसर क्या होगा? जैन धर्म से। अगला क्वेश्चन है, किस शहर में प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर स्थित है? तो आपको बताना है, इसके ऑप्शंस हैं आपके मैसूर, मदुरई, हलेबिडु, ऐहोल। तो इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? मदुरई। अगला क्वेश्चन है आपका, विवान सुंदरम ने किस कला संस्थान में अध्ययन किया? तो इसका राइट आंसर है ललित कला संकाय ये सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, बड़ौदा। अगला क्वेश्चन है, किंग ऑफ डार्क चैम्बर नामक म्यूरल किस शहर में बना हुआ है? ऑप्शन दिए हुए हैं लखनऊ, बेंगलोर, जयपुर, कोच्चि। तो राइट आंसर इज लखनऊ, जो कि रविंद्रालय भवन में बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है, स्नान मग्न युवतियों के चित्रकार कौन है? मोने, मिले, सेजा, राफेल। तो राइट आंसर क्या होगा? सेजा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, सत्यजीत रे की फिल्म जो है द इनर आई संबंधित है, तो किस कलाकार से संबंधित है? जामिनी राय, रवीना टैगोर, नंदलाल बोस, विनोद बिहारी मुखर्जी। तो राइट आंसर क्या होगा? विनोद बिहारी मुखर्जी। अगला क्वेश्चन है हमारा, जोगीमारा की गुफाएं स्थित हैं तो कहाँ है? Madhya Pradesh, Maharashtra, Orissa, Chhattisgarh. Right answer Chhattisgarh. अगला क्वेश्चन है, सैंड आर्टिस्ट के रूप में जाना जाता है तो किसे जाना जाता है? जे एम एस मणि, सुदर्शन पटनायक, दिलीप मातामली या टागरा। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? सुदर्शन पटनायक। अगला क्वेश्चन है, डॉल शीर्षक वाली श्रृंखलाबद्ध चित्रों की निर्माण किसने किया? तो राइट आंसर इसमें से क्या है? विकास भट्टाचार्य, जो कि डॉल सीरीज के लिए जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, फारसी में अनुवाद महाभारत को किस नाम से जाना जाता है? अनवर सुहेली, तारीख अल्फी, हमजानामा या रज्मनामा। तो किस नाम से जाना जाता है? रज्मनामा के नाम से। अगला क्वेश्चन है, जहाँ जहांगीर की पत्नी नूर जहां का संबंध निम्नलिखित में से किस वस्त्र कला से संबंध रहा है? चिकनकारी, फुलकारी, बनारसी, कांथा। तो राइट आंसर क्या होगा? चिकनकारी। और चिकनकारी की बात करें तो ये कहाँ से संबंधित है? लखनऊ से संबंधित कर हुए। अगला क्वेश्चन है हमारा, सेलिब्रेशन ट्रिप्टीज को एक्रेलिक में चित्रित करने वाले कलाकार कौन है? वीरेन डे, सतीश गुजराल, तैयब मेहता, राम कुमार। तो राइट आंसर is Tyeb Mehta. अगला क्वेश्चन है हमारा, रतन परिमू किस क्षेत्र से संबंधित हैं? कला समीक्षा, नाटक, कहानीकार, फिल्म का पटकथा लेखन। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? नाटक से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन नंबर, निम्नलिखित में से चक्राकार रेखाएं कौन सा भाव छोड़ती हैं? शांति का, स्थिरता, विश्राम, गति। तो राइट आंसर क्या होगा? गति। चक्राकार जो होती हैं रेखाएं वो कैसा भाव प्रदर्शित करती हैं? गति का। अगला क्वेश्चन है, गुप्त काल में मूर्तियों में यमुना नदी के वाहन के रूप में किस जीव को दिखाया जाता है? मछली, कूर्म, मगरमच्छ या दरियाई घोड़ा। तो राइट आंसर क्या होगा? कूर्म, जिसे क्या कहते हैं हम लोग? कछुआ भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, इनमें से किस मुगल चित्रकार ने भारतीय देवी देवताओं का चित्रण किया? ऑप्शन दिए हुए हैं मंसूर, दसवंत, अब्दुल समद या मीर सैयद अली। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? दसवंत। अगला क्वेश्चन है हमारा एट्टी नंबर, संथाल महिला किस चित्रकार की चित्रकृति है? राजा रवि वर्मा, यामिनी राय, रजा या क्षितिनाथ मजुमदार। तो राइट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा? यामिनी राय। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा स्तूप कहाँ है? भारत, श्रीलंका, जावा, अफगानिस्तान। तो राइट आंसर क्या होगा? जावा, इंडोनेशिया में सबसे बड़ा स्तूप है। अगला क्वेश्चन है, ए रामचंद्रन की चित्र श्रृंखला है, तो इनमें से बतानी है बाउल डांस, बिजुका, ययाति या उमर खयाम। तो राइट आंसर क्या होगा? ययाति, जो कि महाभारत से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है, द नाइट कैफे किस कलाकार की रचना है? तो पिसारो की है, सेजा या पॉल गॉगिन या वान गॉग। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? सेजा, जो कि उत्तर प्रभाववाद के कलाकार हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन एक प्रिंट मेकिंग कलाकार हैं? तो कौन है? अनुपम सूद, मंजीत बाबा, नंदलाल बोस या महेंद्र पानिया। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? अनुपम सूद। अगला क्वेश्चन है, अकबर कालीन तूतीनामा के चित्र चित्रों का संग्रह है, तो कितने चित्र उसमें बने हुए हैं तूतीनामा में? एक से तीन बने हुए हैं टोटल चित्र। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस गुफा में एलो कैलाश मंदिर स्थित है? एलोरा में या एलोरा नंबर गुफा संख्या चौदह, गुफा संख्या बारह, गुफा संख्या सोलह या गुफा संख्या तेरह। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पूछा गया है यहाँ पे कैलाश, तो यहाँ पे क्या होगा? सोलह नंबर। अगला क्वेश्चन है हमारा, लाजवर्त ला, लैपिस लाजुली का रंग क्या है? तो किस रंग का होता है? प्रखर लाल या तीव्र लाल, सॉरी तीव्र नीला या चमकीला हरा या मटमैला लाल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें से? तीव्र नीला। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता में चित्र अवशेष ज़्यादातर किस रूप में प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन दिए हुए हैं बर्तन, भित्ति चित्र, पांडुलिपि, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? बर्तन के रूप में, जिनको पात्र भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसने हास्य व्यंग्य चित्रों का निर्माण किया है? अवनीनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर, गगनेन्द्रनाथ टैगोर या वीरेंद्र नाथ टैगोर। तो राइट आंसर क्या होगा? गगनेन्द्रनाथ टैगोर ने। अगला क्वेश्चन है, सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है? देवनागरी, कीला अक्षर, ब्राह्मी, खरोष्टी। तो राइट आंसर क्या होगा? ब्राह्मी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कामसूत्र के टीकाकार कौन है? भरत मुनि, वात्स्यायन, यशोधर पंडित या केशव दास। तो राइट आंसर क्या होगा? वात्स्यायन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सौंदर्य शास्त्र में ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादन कौन था? आनंदवर्धन, भरत मुनि, वराहमिहिर या विष्णुगुप्त। राइट आंसर क्या है? आनंदवर्धन। अगला क्वेश्चन है, कांगड़ा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? बसावन, गोवर्धन, मोलाराम, मंसूर। तो राइट आंसर होगा हमारा गोवर्धन। अगला क्वेश्चन है 94 नंबर, निम्नलिखित में से कौन जहांगीर के दरबार का चित्रकार नहीं है? मंसूर, मनोहर, विशनदास, बसावन। तो इनमें से राइट आंसर हमारा होगा बसावन। अगला क्वेश्चन है 95 नंबर, भारतीय विषयों को पाश्चात्य शैली में किसने चित्रित किया है? बद्रीनाथ आर्य, के एस कुलकर्णी, अमृता शेरगिल या सुखबीर सिंगर। तो राइट आंसर होगा हमारा अमृता शेरगिल। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है हमारा, इनमें से कौन मूर्तिकार नहीं है? बलबीर सिंह कट्ट, सबरी राय चौधरी, मीरा मुखर्जी या जय झरोटिया। तो राइट आंसर होगा हमारा जय झरोटिया, जो कि एक छापाकार है। अगला क्वेश्चन है, ब्रश बनाने के लिए मशहूर कलाकार हैं। तो इनमें से ब्रश नामक चित्र जो है वो किसका है? सुनील दास का। अगला क्वेश्चन है, बॉ हाउस स्थित है, तो कहाँ स्थित है? वो जर्मनी में। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है 99 नंबर, निम्नलिखित में से गुफा अजंता गुफा किस गुफा संख्या में मरती राजकुमारी नामक चित्र चित्रित है? तो गुफा संख्या 16 में चित्रित है। अगला क्वेश्चन है, उस प्राचीन ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें भारतीय कला के छह अंगों का उल्लेख किया गया है। तो किसमें किया गया है? जय मंगला में, जो कि कामसूत्र का टीकाकरण था। अगला क्वेश्चन है हमारा, चार पंचाशिका के लेखक हैं। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा हमारा? बिल्हड़, जो कि चार पंचाशिका के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राजनेता कार्टूनिस्ट भी था? तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा बाल ठाकरे। अगला क्वेश्चन है हमारा, गीत गोविंद के लेखक हैं। तो ये तो सब जानते ही हैं, गीत गोविंद के लेखक कौन है? जयदेव। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस नगर में स्थित है? रांची, भोजपुर, दरभंगा या भागलपुर? तो राइट आंसर क्या होगा? भागलपुर, बिहार। अगला क्वेश्चन है, मार्ग पत्रिका के संपादक थे। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा? मुल्कराज आनंद, जो कि मार्ग मार्ग पत्रिका के संपादक थे। अगला क्वेश्चन है, अपभ्रंश शैली में चित्र निम्न में से किस किन पोथियों पे प्राप्त होते हैं? तो गीत गोविंद, नाट्यशास्त्र, षडांग या चित्रसूत्र। राइट आंसर क्या होगा? गीत गोविंद, जो कि जैन धर्म से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है आपका, ली कार्बुसे कौन था? तो ली कार्बुसे क्या था? एक वास्तुकार के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है वन जीरो एट नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी गुफा कृष्ण नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर होगा इसमें सित्तनवासल। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्षितिनाथ मजूमदार किस तकनीक में सिद्धहस्त थे? तेल तकनीक, जल, वाश, टेम्परा। तो राइट आंसर क्या होगा? वाश शैली, जो कि बंगाल शैली की पहचान है। अगला क्वेश्चन है, टेट आर मॉडर्न गैलरी कहाँ पर स्थित है? Poland, Ireland, Birmingham, London. तो राइट आंसर क्या होगा? लंदन में। टेट मॉडर्न गैलरी कहाँ स्थित है? लंदन में। अगला क्वेश्चन है आपका, सॉरी यहाँ पे इरेज हो गया है, इसका नेम है नौलखा मंदिर किस वंश ने निर्मित करवाया था? तो आपका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सोलंकी, जिसको मंदिर पूछा गया है आपका नौलखा। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी कहाँ पर संग्रहित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, सांवरी चित्र किसने बनाया था? नित्यानंद महापात्रा, नलिनी कुमार मिश्र, रघुवीर सिंह धीर या बद्रीनाथ आर्य? तो इनमें से राइट आंसर होगा बद्रीनाथ आर्य। अगला क्वेश्चन है, दादावाद का दादा शब्द किससे सुना, किसने चुना था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रिस्तन तजारा ने। अगला क्वेश्चन है, जॉर्ज ब्राक का प्रमुख चित्र जो है वायलिन एंड कैंडल स्टिक किस कला आंदोलन का उत्कृष्ट उदाहरण है? तो राइट आंसर हो जाएगा घनवाद, जो कि हम जानते ही हैं ब्राक किसके किसके प्रमुख कलाकार हैं, तो घनवाद के। अगला क्वेश्चन है, कौन सा हिंदू धर्म का मंदिर भारत में नहीं है इनमें से? तो अंकोर वाट, सोमनाथ, लिंगराज, मीनाक्षी। तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा अंकोर वाट, जो कि कंबोडिया में स्थित है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका, के एस कुलकर्णी का जन्म बेलगाम कर्नाटक में हुआ था, जो कि संबंधित है। तो कहाँ से संबंधित है ये? काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी से। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, मुर्गे की लड़ाई प्रसिद्ध चित्र किस कलाकार का है? तो ये तो अभी पहले भी देखा था, वो था बांग्लादेश का जन्म, और ये वाला चित्र है मुर्गे की लड़ाई, जो कि किसका है? के के हेब्बर का। अगला चित्र है, भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद का संस्थापक कौन था? तो इनमें से राइट आंसर जो हो जाएगा मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। अगला क्वेश्चन है आपका 120 नंबर, नेकचंद रॉक गार्डन कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? चंडीगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, बिंदु चित्र श्रृंखला ने बनाई, तो किस कलाकार ने बनाई है? तो बिंदु चित्र श्रृंखला किसने बनाई है? अकबर पदमसी, के के हेब्बर, एस एच रजा, तैयब मेहता। तो राइट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा? एस एच रजा, जो कि बिंदु चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। 122 नंबर क्वेश्चन है आपका, जॉन कांस्टेबल संबंधित हैं, तो किससे संबंधित हैं? इंग्लिश रोमांटिक पेंटिंग से संबंधित हैं, जिसको स्वच्छंदतावाद के नाम से भी जाना जाता है। अब आपका अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, नर्मदा नदी के उद्गम के पास कौन सी प्रसिद्ध चित्र गुफा है? तो बादामी, सितनवासल, जोगीमारा या बाघ। तो राइट आंसर होगा आपका जोगीमारा, जो कि नर्मदा नदी के पास है, जो कि कहाँ पर स्थित है? छत्तीसगढ़ में।
अगला क्वेश्चन है हमारा, माइकल एंजेलो की प्रसिद्ध मूर्ति डेविड किस सन में बनाई गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर 1504 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन लास्ट नंबर दिया हुआ है क्वेश्चन, अति यथार्थवाद का इसका नाम और घोषणा पत्र किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंद्रे ब्रेटन। सो हमारे 125 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं, जो कि यूपी टीजीटी 2021 का क्वेश्चन पेपर था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट भी करें कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching.